अगर सीखना आपका हथियार बन जाए तो सफलता आपका गुलाम बन जाती है। हे वेलकम बैक, मैं Dharambir, motivational speaker, life and business coach. Well, आज हम लोग सीखेंगे कि medium term financial goal planning क्या होता है। मैंने शॉर्ट टर्म गोल प्लानिंग के बारे में बताया था, ये medium term क्या होता है, ये जनरली पाँच साल का होता है। वेल, आखिर कौन कौन से टॉपिक हम लोग डिस्कस करेंगे मैं आपको आज बता देता हूँ। Type of medium term goals क्या होते हैं, मीडियम टर्म्स गोल क्या होते हैं। ये ऐसे गोल होते हैं जो जनरली पाँच साल के अंदर में आपको अचीव करना होता है, मतलब पाँच साल के अंदर का आपका टारगेट होता है। कौन कौन से ऐसे इंस्ट्रूमेंट है जहां पर आप इन्वेस्टमेंट करके आप medium term goal अचीव कर सकते हैं, और टाइप ऑफ फंड्स क्या क्या होता है आज उसके बारे में हम लोग डील करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि किस तरह का medium term आपका गोल होना चाहिए। जैसे एक बड़ा घर खरीदना है और उसका मान लीजिए डाउन पेमेंट आपको दस लाख करना है, तो वो पाँच साल के अंदर में हो सकता है दस लाख आपको कलेक्ट करना है, तो ये आपका होगा medium term गोल्स के अंदर। या हो सकता है कि आपको आपने शादी कर ली है और किड्स प्लानिंग हो रही है, बच्चों की प्लानिंग हो रही है, तो बहुत लोग क्या करते हैं कि किड की प्लानिंग करने से पहले कुछ फंड एलोकेट कर लेते हैं, पहले फंड कुछ जमा कर लेते हैं, दो लाख, पाँच लाख, दस लाख रुपया पहले जमा कर लेते हैं, उसके बाद किड की प्लानिंग करते हैं वो लोग। ये भी एक medium term गोल्स में आपका आ सकता है। या कोई बिजनेस के लिए आप फंड कलेक्ट करना चाहते हैं जिसमें से पाँच लाख दस लाख रुपया का आपका इन्वेस्टमेंट होने वाला है, जो पाँच साल के अंदर में आप करने वाले हैं, तो भी आप इसको कर सकते हैं। कोई एजुकेशन के लिए आपको लोन चाहिए या कोई कर्जे आपको उतारने हैं, पाँच साल के अंदर में कोई मान लो होम लोन आपको उतारना है, तो भी आप इसकी प्लानिंग कर सकते हैं। वो कोई भी प्लान जो पाँच साल के अंदर में आप करना चाहते हैं वो सब आपका short term sorry medium term goals में आपका आता है। तो जैसे देखिए कौन कौन से ऐसे इंस्ट्रूमेंट है जहां पर आप अपना पैसा डालोगे। जैसे डेप्ट फंड में आप डाल सकते हो, जनरली सिक्स टू एट परसेंट तक इसमें आपको मिल जाता है। गवर्नमेंट बॉन्ड हो सकता है, बैंकों को आप दे सकते हैं, तो ये डेप्ट फंड होता है। मंथली इनकम प्लान आपका हो सकता है, इसमें आप पैसा अपना डाल सकते हैं जिसमें मंथली बेसिस पे आपको कुछ ना कुछ पैसा आपके पास आता रहता है। इक्विटी से थोड़ा कम होता है लेकिन डेप्ट फंड से थोड़ा सा ज़्यादा आपको इसमें रिटर्न मिलता है। इक्विटी ओरिएंटेड हाइब्रिड प्लान में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, या फिर एक्सचेंज ट्रेडेड फंड या इंडेक्स फंड में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। ये कुछ ऐसे फंड होते हैं जैसे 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 इंडेक्स मूव करता है वैसे वैसे आपका पैसा ग्रो करता है। मान लो कि अभी इंडेक्स दस हज़ार शो कर रहा है, ये फिर ग्यारह हज़ार हो गया, मतलब एक हज़ार बढ़ गया, तो दस परसेंट आपका पैसा ग्रो कर जाएगा। तो लार्ज कैपिटल फंड में आप डाल सकते हो, जैसे ब्लू चिप कंपनी जो पाँच हज़ार करोड़ से ज़्यादा की होती है, जैसे रिलायंस हो गया, टीसीएस हो गया, ये सारे के सारे कंपनी क्या हो गया, ब्लू चिप कंपनी हो गई। वेल, डायरेक्ट स्टॉक बाइंग, आप पैसा डायरेक्ट इन्वेस्ट करके शेयर भी खरीद सकते हैं, ये भी एक बढ़िया तरीका बनता है, लेकिन आपको एक्सपर्ट के एडवाइस में भी जाकर खरीदे तो ये आपके लिए ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है। और उसी तरह से डेप्ट फंड भी होता है, medium term डेप्ट फंड होता है बड़ी बड़ी कंपनियां का। आप मनी कंट्रोल डॉट कॉम में या इकोनॉमिक टाइम्स में जाकर के चेक कर लीजिए कौन से आपके medium term डेप्ट फंड होता है, जहां पे पाँच साल के अंदर में पैसा इन्वेस्ट करके आप अपना ग्रो करवा सकते हैं। आइए अब हम लोग सीखते हैं टाइप ऑफ फंड्स और कौन-कौन से हो सकते हैं। टाइप ऑफ फंड्स में अगर ध्यान से देखिएगा कि आपने ये तो चुन लिया कि ये, ये सब फंड में पैसा डालना है, लेकिन आपका माइंडसेट क्या होना चाहिए। अगर आप चाहे तो हाइब्रिड फंड में डाल सकते हैं। हाइब्रिड फंड क्या होता है ना कि सपोज 50% पैसा वो डेप्ट में डालता है, 50% पैसा इक्विटी में डालता है। डेप्ट में रिस्क कम होता है, यूजुअली सिक्स टू एट परसेंट मिलता है। इक्विटी में रिस्क थोड़ा ज़्यादा होता है, जिसके कारण पैसा क्या होता है आपका ज़्यादा बढ़ता भी है, तो बैलेंस, ये पोर्टफोलियो को बैलेंस करके चलता है। 50% पैसा डेप्ट में जाता है, 50% पैसा इक्विटी में जाता है। और दूसरा इक्विटी ओरिएंटेड हाइब्रिड होता है, जहां पर इक्विटी में ज़्यादा पैसा होता है, मतलब सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट इक्विटी में पैसा डाल दिया जाता है और थर्टी परसेंट के आसपास डेप्ट में पैसा डाल दिया जाता है। तो यहाँ पर आपको ज़्यादा रिटर्न मिलते हैं, लेकिन रिस्क भी ज़्यादा है। कुछ ऐसे फंड होते हैं जहां डेप्ट ओरिएंटेड बैलेंस फंड होते हैं, मतलब कि आपका सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट पैसा डेप्ट में जाता है और बाकी थर्टी परसेंट जो पैसा होता है वो इक्विटी में जाता है। ये आपका बैलेंस्ड है, मतलब इसमें रिस्क कम है लेकिन रिटर्न भी थोड़े कम आते हैं in compare to previous one. पहले वाला के कंपेयर में इसमें थोड़ा सा कम है लेकिन रिस्क भी कम है। मंथली इनकम प्लान जो बताया, इसमें क्या होता है कि आपको हर मंथ कुछ ना कुछ पैसा आता है। ये सब में इक्विटी बेस्ड प्लान में आपका हर मंथ पैसा नहीं आएगा, लेकिन इसमें पैसा आता है, डेप्ट से थोड़ा ज़्यादा होता है लेकिन वो इक्विटी से कम आपको मिलेगा। Equity related fund, equity related fund पर अगर आप बात करोगे तो आप पूरा का पूरा पैसा इक्विटी में भी डाल सकते हो, पैसा ज़्यादा आएगा लेकिन रिस्क भी ज़्यादा है। डेप्ट फंड में पूरा का पूरा पैसा आप डेप्ट फंड में डाल दीजिए। आपको बताया था बहुत सारे कंपनी के डेप्ट फंड आते हैं, तो जैसे एक्सिस हो गया, कोटक हो गया, एच डी एफ सी हो गया, किसी का भी आप डेप्ट फंड ले सकते हैं, या मनी कंट्रोल डॉट कॉम या axis Indian economics dot com में जाकर के आप चेक कर लीजिए। बहुत सारे ऐसे साइट्स हैं जहाँ पर आपको पता चल जाएगा। गोल्ड रिलेटेड फंड, ये भी एक अच्छा है कि आप क्या कर लो कि फंड गोल्ड ले लो जाकर। हालांकि फिजिकल गोल्ड नहीं रहता, ये आपके मन में गोल्ड खरीद लिया आपने, डिजिटल गोल्ड आपने खरीद लिया। इससे क्या फ़ायदा होता है कि गोल्ड के लिए आपको लॉकर लेने की ज़रूरत नहीं है, उस पर कुछ पैसा देने की ज़रूरत नहीं है, चोरी का डर नहीं है। लेकिन जिस दिन आपको गोल्ड एक्चुअली में चाहिए, आप अपना फंड तोड़ दीजिए और एक्चुअल फिजिकल गोल्ड जा कर के खरीद लीजिए। तो ये भी एक अच्छा इन्वेस्टमेंट है। उम्मीद करता हूँ कि ये सारे वीडियोज़ आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो और पसंद आया है तो लाइक करके हमारा उत्साह ज़रूर बनाइए, ताकि मुझे पता चलेगा किस तरह के वीडियो आपको और भी चाहिए। कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए कि अगला टॉपिक अगला टॉपिक आपको कौन सा चाहिए। मैं आपके कमेंट को पढ़ करके ही वीडियो बनाता हूँ। शेयर ज़रूर कीजिए बिकॉज शेयरिंग इज़ केयरिंग. अगले वीडियो में मिलते हैं, बाय, टेक केयर।